Top twenty news is brought to you by Walke Happy Homes.
दो हज़ार चौबीस के नए साल की शुभकामनाओं के साथ स्वागत है आपका INBCN news पर। आज की टॉप बीस खबरों के लिए मैं हूं आपके साथ रत्नाकर। अयोध्या में बन रहे राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम बाईस जनवरी को होने वाला है। कर्नाटक के जाने माने मूर्तिकार अरुण योगीराज के जरिए बनाई गई रामलला की मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा अयोध्या में निर्मित भव्य राम मंदिर में की जाएगी। बीजेपी नेता और कर्नाटक के पूर्व मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा ने सोमवार को इसकी जानकारी दी। उत्तर प्रदेश के अयोध्या में राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा समारोह को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जरिए किया जाना है। ऑल इंडिया मजलिस ए इत्तेहादुल मुस्लिमीन प्रमुख और हैदराबाद सांसद असदुद्दीन ओवैसी ने मुस्लिम युवाओं से केंद्र सरकार के जरिए की जा रही गतिविधियों से सावधान रहने की अपील की है। उन्होंने कहा है कि देश भर की मस्जिदें भरी हुई होनी चाहिए। ओवैसी के इस बयान के बाद बीजेपी उन पर हमलावर हो गई है। ओवैसी का ये बयान ऐसे समय पर आया है जब राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा होने वाली है। शेयर बाजार में आज मामूली बढ़त के साथ ओपनिंग हुई है और बाजार खुलते ही लाल निशान में फिसल गया। सेंसेक्स और निफ्टी ने बाजार खुलते ही थोड़ी गिरावट दिखाई और ये उतार चढ़ाव के साथ कारोबार करने लगे। वाराणसी के बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के आई I T की छात्रा के साथ एक नवंबर को हुए गैंगरेप और बदसलूकी के तीन आरोपियों की पूरे साठ दिन बाद गिरफ्तारी हुई है। वाराणसी पुलिस की छह टीमें आरोपी की तलाश में जुटी थी और रविवार को आरोपी पुलिस के हाथों चढ़ गए। कश्मीर के कई इलाकों में तापमान माइनस में पहुंच गया है। श्रीनगर में डल झील के आसपास बर्फ जमना शुरू हो गया है। तापमान माइनस पांच तक चला गया है। मौसम विभाग के मुताबिक दस जनवरी तक कोई वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस नहीं होगी और अधिक ठिठुरन होगी। हिट एंड रन कानून के खिलाफ ट्रक ड्राइवरों के विरोध प्रदर्शन के कारण ईंधन की कमी के डर से लोग अपने वाहन में टैंक भरने के लिए ईंधन पंपों पर भीड़ लगा रहे हैं। जापान ने सोमवार को पश्चिमी समुद्री क्षेत्र में भूकंप के तेज झटके महसूस किए जाने के बाद सुनामी को लेकर जारी की गई अपनी चेतावनी के स्तर को घटा दिया है, लेकिन तटीय इलाकों के निवासियों से कहा है कि वे अपने घरों में ना लौटे क्योंकि घातक लहरें अब भी आ सकती हैं। हिट एंड रन के मामलों में केंद्र सरकार के कड़े नियमों के खिलाफ ट्रांसपोर्टर्स हड़ताल पर है। नए नियम में दस साल कैद और जुर्माने की सजा का प्रावधान है। सरकार के इस नियम से ट्रक ड्राइवर गुस्से में है। मध्य प्रदेश में इसका सबसे ज्यादा असर दिख रहा है। वंचित बहुजन आघाड़ी नेता प्रकाश आंबेडकर ने कहा है कि वे आश्चर्यचकित है कि विपक्षी सहयोगियों के बीच सीट बंटवारे की बातचीत शुरू करने के बजाय कांग्रेस राहुल गांधी की भारत न्याय यात्रा की तैयारी कर रही है। शिवबा संगठन के नेता मनोज जरांगे पाटिल ने चेतावनी दी कि कम से कम तीन करोड़ मराठा समुदाय को आरक्षण देने के लिए दबाव बनाने के लिए बीस जनवरी से मुंबई की घेराबंदी करेंगे। जरांगे पाटिल ने मीडिया से बात करते हुए कहा, बीस जनवरी से लोग पूरे महाराष्ट्र में अपने कस्बों और गांवों को छोड़ देंगे। वे पैदल, बसों, बड़े और छोटे वाहनों से या ट्रैक्टरों से यहाँ आएंगे।
महाराष्ट्र के nagpur जिले में एक चालीस वर्षीय महिला ने अपने पति की पीट पीट कर हत्या कर दी और खुद को पुलिस के सामने आत्मसमर्पण कर दिया। आरोपी अरुणा पाटिल ने पुलिस को बताया कि वह अपने पति की शराब पीने की आदत से तंग आ चुकी थी। बारामती से सांसद सुप्रिया सुले ने आलोचना करते हुए कहा कि उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस गृह मंत्री की जिम्मेदारी निभाने में पूरी तरह से विफल रहे हैं। जब से वे गृह मंत्री बने हैं, महाराष्ट्र में अपराध बढ़ गया है। महाराष्ट्र पुलिस में लगातार तबादले हो रहे हैं, उन्हें पारदर्शिता से काम करने की इजाजत नहीं है। महाराष्ट्र कांग्रेस अध्यक्ष नाना पटोले ने राम मंदिर, मोटर वाहन एक्ट और इंडिया गठबंधन समेत विभिन्न मुद्दों पर अपनी राय रखी। राम मंदिर के मुद्दे पर बीजेपी पर हमला करते हुए उन्होंने कहा कि मंदिर अभी अधूरा है, अधूरे मंदिर में स्थापना करना गलत होगा। ऐसे समय में इलेक्शन का स्टंट करना इनकी आदत है। राम मंदिर में बाईस जनवरी को रामलला की प्रतिमा स्थापित होनी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में अपना विश्वास व्यक्त करते हुए महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री अजित पवार ने कहा है कि पीएम मोदी का कोई विकल्प नहीं है, क्योंकि उन्होंने काम किया है और लोगों के लिए विभिन्न योजनाएं उन्होंने लाई हैं। स्कूली बच्चों की सुरक्षा की दृष्टि से सीएम योगी ने बड़ा फैसला लिया है। स्कूली बच्चों के वैन में सीसीटीवी लगेंगे। प्रमुख सचिव परिवहन एल वेंकटेश्वरलू ने अधिसूचना जारी कर इसकी जानकारी दी। तीन महीने के अंदर सभी वैन मालिकों को सीसीटीवी लगाना अनिवार्य होगा। साउथ सुपरस्टार प्रभास की फैन फॉलोइंग जबरदस्त है। पिछले कुछ समय से उनकी फिल्में उस हिसाब से कलेक्शन नहीं कर पा रहे थे, लेकिन अब उन्होंने साल दो हज़ार तेईस के जाते जाते ही लय पकड़ ली है। ये साल उनके लिए कभी खुशी कभी गम लेकर आया। जहां एक तरफ उनकी फिल्म आदि पुरुष को काफी आलोचना झेलनी पड़ी, वहीं दूसरी तरफ सलार की हर तरफ प्रशंसा हो रही है। टीवी का मशहूर रियलिटी शो बिग बॉस सत्रह अब अपने फिनाले की ओर बढ़ गया है। सलमान खान का ये शो खत्म होने में बस चंद हफ्ते बच गए हैं। ये वजह है बिग बॉस इस शो में कई नए ट्विस्ट लेकर आ रहे हैं। पिछले हफ्ते बिग बॉस के घर से डबल एविक्शन के साथ रिंकू धवन और नील भट्ट को बाहर निकाल दिया गया था और अब मिड वीक एविक्शन के तहत शो ने एक और कंटेस्टेंट्स की विकेट ले ली है। आमिर खान के घर जल्द ही शहनाइयां गूंजने वाली है। सुपरस्टार के लाडली इरा खान अपने बॉयफ्रेंड नुपुर शिखरे के संग शादी करने वाली है। ऐसे में आमिर शादी की तैयारियों में जोरों शोरों से जुट गए हैं। शाहरुख खान की डंकी एक फैमिली कॉमेडी ड्रामा फिल्म है। इस फिल्म को बॉक्स ऑफिस पर दर्शकों से पॉजिटिव रिस्पांस मिल रहा है। हालांकि ये फिल्म कमाई के मामले में शाहरुख खान के साल दो हज़ार तेईस की ब्लॉकबस्टर फिल्में पठान और जवान से काफ़ी पीछे है, लेकिन फिर भी ये दो सौ करोड़ के आंकड़े को छूने से इंच भर दूर रह गई हैं। फिल्म की कमाई की बात करें तो डंकी ने रिलीज के पहले हफ्ते में एक सौ साठ दशमलव दो दो करोड़ का कलेक्शन किया है। टीवी और बॉलीवुड के जाने माने चेहरा राकेश बेदी एक फोन स्कैम का शिकार हो गए। उनसे एक स्कैमर ने फोन कॉल के जरिए पचहत्तर हजार रुपए की धोखाधड़ी की है। राकेश बेदी ने लोगों को चेताया है कि ऐसे लोगों से सावधान रहे। राकेश बेदी ने कहा, कई स्कैमर खुद को सेना का जवान बताकर धोखाधड़ी कर रहे हैं। ये थी आज की टॉप ट्वेंटी खबरें। खबरों का सिलसिला INBCN news पर यूं ही लगातार चलता रहेगा। बने रहे हमारे साथ में INBCN news पर। फिर से एक बार तमाम दर्शकों को आने वाले दो हज़ार चौबीस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। नमस्कार।